आज मैं बनाने जा रही हूँ दोस्तों mungfali और चने दाल की chutney, जो आप इडली हो गया, बड़ा हो गया या फिर डोसा में आप खा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं बनाना स्टार्ट करती हूँ। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। आप सभी को Nitu ki Laziz Recipe में स्वागत है। दोस्तों आज मैं बनाने जा रही हूँ mungfali और चने दाल की chutney. तो आप लोग देखिए कि मैं mungfali और चने दाल की chutney कैसे बनाती हूँ। तो चलिए मैं अपना लजीज recipe शुरू करती हूँ। mungfali ki chutney बनाने के लिए दोस्तों यहाँ पे 100 ग्राम मूंगफली ली हूँ और 100 ग्राम चने की दाल है। तो दोनों मिलाकर आज मैं chutney बनाऊंगी, बहुत टेस्टी बनता है। तो देखिए mungfali ki chutney में तड़का लगाने के लिए यहाँ पे फ्रेश मैं ले ली हूँ करी पत्ता, ये मेरे घर का है। तो और यहाँ पे एक लेमन ले ली हूँ। अब यहाँ पे मैं गैस जला लेती हूँ, कढ़ाई को मैं चढ़ा दी हूँ। अब पाँच मिनट तक मूंगफली और चने दाल को मैं भूनूंगी। थोड़ा सा मैं तेल डाली हूँ सरसों का। आप इसको पाँच मिनट तक धीमी आंच पे रोस्ट कर लीजिए, भून लीजिए। जब तक भूनना है तब तक ये चटक ना जाए। देखिए मूंगफली बिल्कुल चटक गया है। तो आप इसको आप प्लेट में आप निकाल लीजिए। मैं सारा निकाल लेती हूँ। पाँच मिनट इसको भूनना है, बहुत टेस्टी लगता है दोस्तों। जब आप भून कर chutney बनाएंगे ना, इसका कच्चापन निकल जाता है, तो इसीलिए इसको आप भून लीजिए। तो मूंगफली मेरा ठंडा हो गया था। यहाँ पे मैं जार ले ली हूँ। जार में सारा मूंगफली और चने दाल को मैं डाल देती हूँ और चार पाँच लहसुन का टुकड़ा है उसको मैं डाल देती हूँ और दो चम्मच काला नमक डालूँगी और हाफ चम्मच यहाँ पे सफ़ेद नमक डाली हूँ, दोनों नमक डाली हूँ। अब थोड़ा सा मैं पानी डाल देती हूँ। इसको आप पीस लीजिए। देखिए यहाँ पे मैं पीस ली हूँ। आपको इस तरीके से पीसना है, ना ज़्यादा मोटा और ना ज़्यादा पतला। तो यहाँ पे मैं एक पॉट में इसको निकाल ली हूँ। अब मैं इसमें तड़का लगाऊंगी। तो आप इसमें तड़का लगा लीजिए। ये मेरा chutney बनकर रेडी हो गया। बस इसमें आप तड़का लगाना। तो यहाँ पे मैं कलछुल चढ़ा दी हूँ। अब इसमें दो चम्मच तेल डाल देती हूँ, सरसों का तेल है। और गैस का फ्लेम बिल्कुल हाई रखना है दोस्तों। तो तेल मेरा गर्म हो गया है। अब यहीं पे मैं दो चम्मच डालूंगी सरसों। तो दो चम्मच आप सरसों डाल लीजिए। mungfali ki chutney में सरसों बहुत अच्छा लगता है। इसका जब तड़का पड़ता है सरसों का तो बहुत टेस्टी लगता है। यहाँ पे दो सूखा मिर्च मैं डाल दी हूँ और ढेर सारा कड़ी पत्ता डाल दी हूँ। तो कड़ी पत्ता भी आप ज़्यादा ही डालिए तो बहुत टेस्टी लगता है। तो इसको आप एक मिनट के लिए पका लीजिए। देखिए मेरा हो गया। अब इसमें मैं डाल देती हूँ। जल्दी से डालकर और इसको आप ढक दीजिए। अगर नहीं ढकिएगा ना तो इसका जो फ्लेवर है ना तड़का का, वो उड़ जाएगा, तो फिर chutney में कैसे आएगा फ्लेवर, इसलिए आप ढक दीजिए। दो मिनट हो गया था। दो मिनट के बाद मैं देखी तो बहुत अच्छा इसका फ्लेवर आ रहा है दोस्तों। इसको अब मैं मिला लेती हूँ chutney में, अच्छी तरीके से मिला लीजिए।
अब यहाँ पे देखिए लेमन ली हूँ जो मैं दिखाई थी, इसका आप जूस इसमें डाल दीजिए, एक लेमन को डाल दीजिए। लेमन डालने से यही होता है दोस्तों, बहुत को ना हानि कर जाता है mungfali ki chutney, क्योंकि ये हार्ड होता है ना, भारी होता है, तो बहुत को हानि करता है और बहुत को फ़ायदा भी करता है। तो जिनको हानि करता है तो आप उसमें लेमन का जूस ज़रूर डालकर आप खाइएगा तो आपको बिल्कुल हानि नहीं करेगा दोस्तों। इसीलिए इसमें लेमन डाला जाता है, बिल्कुल हानि नहीं करेगा, आप डालकर ज़रूर खाइएगा। तो देखिए यहाँ पे चटनी बिल्कुल बनकर रेडी हो गई। आप इस चटनी को दोस्तों इडली हो गया, फिर बाड़ा हो गया, डोसा हो गया, रोटी, आप सबके साथ खा सकते हैं। बहुत टेस्टी लगता है ये चटनी। आप डोसा या फिर इडली खाते हैं ना सांभर, तो उसके साथ यही चटनी रहता है। तो आप मेरे तरीके से ज़रूर बनाकर खाइएगा दोस्तों। अगर अच्छी लगी आप मूंगफली और चने दाल की चटनी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। और बिल्कुल मेरे तरीके से ये mungfali ki chutney बनाकर खाइएगा, खास करके इडली में तो ज़रूर खाइएगा, बाड़ा हो गया और डोसा में भी। तो मिलती हूँ दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।